wealthsky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कि कल की expiry पे किस किस लेवल पे हो सकती है और आज जो मार्केट में फॉल आया है इस फॉल के बाद क्या कल कंटिन्यूसली एक ट्रेंडिंग expiry होगी या फिर वॉलेटाइल होगी। तो चलते हैं जल्दी से ऑप्शन चेन डाटा पे देखते हैं और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखो आज की क्लोजिंग 14,550 पे nifty क्लोज हुआ है, 265 पॉइंट यहाँ पे nifty गिर के बंद हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो कल हमने एक इंपॉर्टेंट लेवल डिस्कस किया था और उसको मैंने आपको क्लियरली बताया था कि आपका ये जो लेवल है, देखो ये जो कल हमने मार्क किया था 14,740, कल nifty ने 15 मिनट में इसके नीचे क्लोजिंग नहीं दी थी, गया था बट तुरंत इसको रिस्पेक्ट करके ऊपर आ रहा था। बट आज के दिन में क्या हुआ, एग्जैक्टली इस लेवल के नीचे ही खुला और फिर ऊपर नहीं निकल पाया। This is the first sign कि हमने कल डिस्कस किया था कि इस लेवल के नीचे आप शॉर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देखो कि यहाँ पे nifty खुला इसके नीचे, फिर इसके ऊपर नहीं निकल पाया और फिर एक कंटिन्यू सेलिंग प्रेशर देखने को मिला टिल द एंड. आप देख रहे हो गिरा, फिर कंसोलिडेट किया, फिर गिरा। तो इट्स मीन कि मार्केट ने कह सकते हैं कि जो एक डाउन साइड मार्केट में चल रही थी और एक जो रिकवरी देखने को मिली थी, देखो यहाँ से गिरा फिर ऊपर रिकवर हुआ और फिर ये अब सेलिंग कंटिन्यू हो रही है। तो कल अगर यहाँ पे मार्केट अगर इस आज के लो के नीचे जाता है तो there will be the chances कि मार्केट यहाँ से ट्रेंडिंग भी हो सकता है। तो थोड़ा सा ध्यान से आपको इस चीज़ को समझना पड़ेगा। अगर हम ऑप्शन चेन पे यहाँ पे समझें तो देखो यहाँ पे ऑप्शन चेन में क्या चीज़ें चेंज हुई हैं। वहीं पे 14,700 की आपकी जो पुट है वहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट कितनी तेज़ी से घट के आया है। यहाँ पे सिर्फ 20,945 का ओपन इंटरेस्ट रह गया है। वहीं अगर हम 14,700 की कॉल पे आप देख सकते हो 55,170 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हो गया है। वहीं अगर 14,600 पे आप देख सकते हो 37,209 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है। और वहीं अगर हम 14,600 की पुट की बात करते हैं तो 30,000 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब सिंपल सा ये है जो कॉल राइटर्स हैं वो एग्रेसिवली कॉल राइटिंग करने लगे हैं। तो इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए कि कल का दिन जो होगा नॉर्मली बाउंस बैक पे आपको सेलिंग ही देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे call writer aggressively call write कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पे चार्ट पे अगर समझें लेवल को, तो देखो चार्ट के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो यही होगा कि आपका जो ये, ये जो लेवल है 14,480, अगर यहाँ पे nifty होल्ड करता है तो चांसेस है कि एक बाउंस बैक देखने को मिले। और अगर यहाँ पे nifty फ्लैट खुल के इस लेवल को टच करने जाता है या नीचे ब्रेक करता है तो फिर आपको 14,400 या फिर 14,350 तक की गिरावट देखने को मिल सकती है। सेम चीज़ Bank Nifty की बात करते हैं तो Bank Nifty में आप देख सकते हो कि यहाँ पे Bank Nifty कंसोलिडेट कर रहा था और फिर एंड में यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन दिया और इसी जो ये एक जोन था इसके नीचे ही क्लोज हुआ है, जो है तैंतीस हज़ार तीन सौ सत्तर का। अगर ये आज के लो के नीचे जाता है तो चांसेस वेरी हाई कि ये बत्तीस हज़ार आठ सौ या बत्तीस हज़ार पाँच सौ की तरफ बढ़ सकता है। तो बत्तीस तो तैंतीस हज़ार दो सौ के नीचे आपका जो पहला टारगेट होगा वो तैंतीस हज़ार होगा, दूसरा टारगेट आपका बत्तीस हज़ार आठ सौ होगा। तो इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। ऊपर बाइंग तभी आएगी जब Bank Nifty तैंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर क्लोजिंग दिखाने लगे या फिर इसके ऊपर टिक जाए, क्योंकि आज इसने पूरे दिन कह सकते हैं तैंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर नहीं निकला है। अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो करंटली देखो यूएस मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिव दिखा रहे हैं। कल हमें यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी। अभी जो डाउ फ्यूचर है वो 113 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक पिचासी पॉइंट ऊपर है। तो यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए कि कल का मार्केट बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है और अगर ट्रेंडिंग होता है तो चांसेस वेरी हाई कि कल भी आपको एक बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।